हेलो दोस्तों, अगर ये वीडियो आप देख रहे हैं तो आप भी जानना चाहते हैं कि कैसे हम लोग Google Pay से credit card का payment कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे हम लोग credit card का payment कर सकते हैं Google Pay का इस्तेमाल करके। तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो के नीचे जो लाल सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे दबाकर हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को भी एक लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों बढ़ते हैं हमारी वीडियो की तरफ। तो Google Pay से credit card का payment करने के लिए सिंपली यहाँ पे आपको पे बिल्स का जो ऑप्शन दिखता है उस पर क्लिक मार देना है। उस पर क्लिक मारने के बाद दोस्तों हम लोग को थोड़ा स्क्रॉल करके आएंगे नीचे, तो यहाँ पे देख सकते हैं credit card bill payment का हम लोग को ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो सिंपली उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो उस पर क्लिक मारने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जहाँ पे हम लोग को तरह तरह के जो बैंक होते हैं जो credit card प्रोवाइड करते हैं उनकी लिस्ट यहाँ पे शो हो जाएगी। तो इनमें से जो भी आपका credit card है उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा एच डी एफ सी का था तो एच डी एफ सी पे मैंने क्लिक कर दिया। उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट वाला ये हम लोग को ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसमें दोस्तों हम लोग को हमारा जो सिक्सटीन डिजिट credit card का नंबर होता है वो यहाँ पे पहले ऑप्शन में हम लोग को डाल देना है। उसके बाद निक नेम का जो ऑप्शन होता है उसमें हम लोग को हमारा नाम डाल देना है। उसके बाद नीचे जो लिंक अकाउंट का ऑप्शन दिख जाता है उस पर आपको क्लिक कर देना है। आपको एक बार जो भी आपने इन्फॉर्मेशन फिलअप की है वो एक बार चेक कर लेना है। उसके बाद जो लिंक अकाउंट का ऑप्शन दिखता है उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। ये मैंने एक ऑलरेडी payment किया था इसके वजह से ऐसा शो हो रहा है। तो सिंपली उसके बाद आपको पे का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों ये जो इंटरफेस आता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें दोस्तों आपको करना क्या है, आपका जो credit card होता है उसके ऊपर जो स्टार्टिंग के ट्वेल्व डिजिट मतलब स्टार्टिंग के जो बारह अंक होते हैं वो यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है। आपको ध्यान में रखना है स्टार्टिंग के ट्वेल्व डिजिट। उसके बाद आपको नीचे जो राइट का ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप उस पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने कंटिन्यू का ऑप्शन यहाँ पे शो हो जाएगा। तो सिंपली बस आपको उसके ऊपर भी क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पर क्लिक कर देंगे कंटिन्यू पे, उसके बाद आपके सामने जो भी आपका payment का इंटरफेस है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो सिंपली मैंने कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आपका payment करने का जो ऑप्शन आता है वो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो सिंपली आपको जो भी अमाउंट पे करनी है credit card का जो भी bill है वो यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है। तो यहाँ पे दो, दोस्तों देख सकते हैं मिनिमम अमाउंट आप टेन रुपीज़ भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको टेन रुपीज़ का payment करके दिखा देता हूँ। सिंपली पे पे क्लिक कर देना है। जैसे हम लोग payment करते हैं वैसे ही सेम। उसके बाद आपको लोकेशन का परमिशन दे देना है। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी आपका यूपीआई आईडी होता है वो यहाँ पे आपको डाल देना है और आपका जो payment है वो कंप्लीट कर देना है। तो यहाँ पे मैं अपना यूपीआई आईडी डाल देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना यूपीआई आईडी डाल दिया। उसके बाद नीचे जो राइट का ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे देख सकते हैं मैंने उस पर क्लिक करके जो मेरा payment है वो कंफर्म कर दिया। थोड़ा टाइम लेगा payment होने के लिए और जैसे ही Google Pay से payment हो जाता है तो आपका जो payment सेक्शन होता है credit card का उसमें दोस्तों रिफ्लेक्ट होने के लिए थर्टी मिनट्स तो लेता ही है। तो दोस्तों इसी तरह आप आपके credit card का जो payment है वो Google Pay से कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर इस वीडियो के रिलेटेड आपके मन में कुछ डाउट्स है या फिर क्वेश्चंस है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।